Rajysabha में क्लियर कट BJP को मिल जाएगा। उस दिन मैं आपको बता रहा हूँ, लगभग छः सात सांसद ऐसे होंगे जो क्या करें, ट्रेन छूट गई, क्या करें, पैर में मोच आ गई, किसी की अम्मा की तबीयत खराब। BJP के 92 सदस्य हैं, एआईडीएमके के चार सदस्य हैं, एजीपी का एक सदस्य है, मिजो नेशनल फ्रंट का एक है, एनसीपी का एक है, पीएमके का एक है, आरपीआई का एक है और टीएमसी एम का एक है, यूपीपीएल का भी एक है। अब क्या है, पांच जो हैं वो नॉमिनेटेड हैं और एक सदस्य निर्दलीय है। 120 के बाद तो बीजेडी के 9 और टीडीपी के आप जोड़ दीजिए तो हो गए 129। अब एक सदस्य और है जो वो है इंडिपेंडेंट में है, तो इनके जाके 130 हो गए। शरद पवार मतदान नहीं कर पाएंगे जहाँ तक संभावना है। दूसरी बात, प्रफुल्ल पटेल जो है BJP के फेवर देंगे, एक उनका वो कम हुआ। अब Sanjay Singh भी नहीं कर पाएंगे, उनके तीन सदस्य तो यही कम हो गए। अब उनका जो आंकड़ा है, उनका आंकड़ा ज़्यादा नहीं आ रहा, वो हम आपको बता रहे हैं वो सौ के आसपास आएगा। मगर उसमें भी आपको बता रहे हैं एक दो लोग नहीं पहुंचेंगे, नोट कर लीजिए, नहीं पहुंचेंगे।
दिल्ली अध्यादेश बिल लोकसभा में पास होने के बाद अब ये सोमवार को Rajysabha में पेश किया जाएगा और लोकसभा में ये बिल आसानी से पास हो चुका है, लेकिन सवाल ये उठ रहे हैं कि क्या Rajysabha में सरकार के पास वो आंकड़ा है जिससे कि ये बिल Rajysabha से भी आसानी से पास हो सकेगा, क्योंकि आम आदमी पार्टी और पूरा विपक्षी गठबंधन INDIA ये दावा कर रहा है कि वहां पर यानी लोकसभा में ये वन साइडेड फैसला हो चुका है, लेकिन Rajysabha में राह उतनी आसान नहीं होने वाली है। इस पूरे मामले पर विस्तार से बातचीत करेंगे वरिष्ठ पत्रकार अजय जी मेरे साथ हैं। अजय जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। सवाल ये है कि लोकसभा से ये बिल आसानी से पास हो गया, लेकिन क्या Rajysabha में सरकार के पास वो आंकड़ा है कि जिससे कि ये बिल आसानी से पास हो जाएगा? क्योंकि आम आदमी पार्टी ये कह रही है कि Rajysabha में ये बिल गिर जाएगा, ये पास नहीं हो पाएगा। क्या कहेंगे आप?
देखिए, मैं आपको क्लियर कर दूं कि Rajysabha में क्लियर कट BJP को मिल जाएगा। BJP के जो समर्थक वो हैं 128 ओपन है और दो और मिला के 130 उनके हो जाएंगे। दूसरी आपको बताना है, कांग्रेस के सदस्य गिरेंगे, कम हो गए। INDIA के जो गठबंधन है उसमें कुछ सदस्य कम होंगे। सदस्य कम कौन कौन होंगे? एक तो निश्चित तौर पे शरद पवार जहां तक नहीं पहुंचेंगे, तो एक सदस्य ये कम हो गया। एक सदस्य जो है Sanjay Singh, दो हो गए। एक सदस्य और है, मैं जिसका नाम नहीं लेना चाह रहा हूँ वो। दूसरी आपको बताना है कि बसपा की जो पोजीशन है, मेरा अंदाजा है बसपा उसमें बैकआउट करेगी।
यही पोजीशन होगी। मगर ये भी है कि सैद्धांतिक रूप से बसपा उनका सपोर्ट कर सकती है। हकीकत यह है कि बीआरएस की मजबूरी है, बीआरएस उनके साथ खड़ी होगी। आपने कहावत सुनी होगी मौसेरे भाई, या कुछ ऐसे रिलेशन होते हैं तो एक कहावत है, बाप बड़ा ना भैया, सबसे बड़ा रुपया। तो इनकी मजबूरी है कि तीन लोग इनको सपोर्ट करेंगे। एक बीआरएस को सपोर्ट इसलिए करना पड़ेगा क्योंकि kejriwal उनके सभी साथी, सिसोदिया जी, आज जितने लोग हैं सब लोग और उनकी जो बीआरएस के फैमिली के जो मुख्यमंत्री जी की फैमिली मेंबर हैं लेडीज़, उनका और इनका शराब वाले घोटाले में बहुत बड़ा वो है। सभी लोग इन्वॉल्व हैं, ये मैं नहीं कह रहा हूँ, सबूत वहाँ के कह रहे हैं, मैं ब्लेम नहीं कर रहा हूँ। तो उनका पैसे का इतना लेन देन है, मामला अदालत में, जेल बेल खेल के एक दूसरे के लोग साथी हैं, तो कैसे kejriwal, Sanjay Singh, ये उनका साथ तो रहेगा ही, मगर उसमें भी आपको बताना है एक दो लोग नहीं पहुंचेंगे, नोट कर लीजिए, नहीं पहुंचेंगे। नेताओं में एक खासियत होती है, कभी-कभी अपने किसी परिवार के उसको बता देते हैं, मरा दिखा देते हैं, कहीं वो एक्सपायर हो गए थे, मैं इसलिए नहीं आ पाया। कहीं-कहीं झूठी रोने लगते हैं नेता लोग, कहीं-कहीं पैर में चोट लग जाती है, कहीं-कहीं प्रधानमंत्री जैसे गए उद्घाटन करने तो उस राज्य को दे रहे हैं, तो पता चला मुख्यमंत्री कह देता हमारे मोच आ गई। तो ये नेताओं का ड्रामा उस दिन मैं आपको बता रहा हूँ, लगभग छः सात सांसद ऐसे होंगे जो क्या करें, ट्रेन छूट गई, क्या करें, पैर में मोच आ गई, किसी की अम्मा की तबीयत खराब हो गई।
यानी आप ये कह रहे हैं कि अरविंद kejriwal को कहीं ना कहीं धोखा देते हुए वो नहीं पहुंचेंगे।
निश्चय मैं आपको बता रहा हूँ, जैसे प्रफुल्ल पटेल हैं, प्रफुल्ल पटेल का वोट उनको किसी भी सूरत पे नहीं मिलेगा INDIA के गठबंधन को। एनसीपी का जो शरद पवार वाले गुट का एक भी सदस्य का वोट नहीं मिल पाएगा, हो सकता है पहुंच ना पाए, बाइकआउट कर जाएं, या कांग्रेस को INDIA गठबंधन को सपोर्ट करें मगर वहां तक ना पहुंच पाए। ये नेताओं में खासियत होती है, कई जगह नेता लोग अपने साथी पे काम लगा देते, पहुंचते नहीं, कहीं कहीं चुनाव प्रचार नहीं पहुंचते, यहाँ पर भी नहीं पहुंचेंगे।
लेकिन अजय जी, सवाल ये है कि यहाँ पर कितना वो वोटों का आंकड़ा है जो कि एनडीए के पास है और कितना आंकड़ा है जो कि INDIA जो ये गठबंधन बना है इसके पास है।
देखिए मैं आपको बता रहा हूँ, दो सौ सैंतीस सदस्य हैं, दो सौ सैंतीस की पूरे के पूरे मतदान नहीं करेंगे। अभी तक के इतिहास में Rajysabha में एक बार छोड़ करके कभी भी पूरे सदस्यों ने मतदान नहीं किया है अभी तक। दूसरी बात आपको बताना है कि एक बार ऐसे हुआ था अटल बिहारी वाजपेयी के कार्यकाल में, उसमें भी तत्कालीन उन्होंने, उस समय क्या हुआ था, उस समय भी बसपा के पांच सदस्यों ने बाइकॉट किया था, मगर उस समय के अध्यक्ष और ख़ास तौर से सोनिया जी के इशारे पे एक बेईमानी हुई थी जिसमें अटल बिहारी वाजपेयी को हार दिखाया गया था और एक फर्जी मुख्यमंत्री, मुख्यमंत्री जो सांसद नहीं था, फर्जी सांसद जो मुख्यमंत्री नहीं था, उड़ीसा का गोमांग, वो आके मतदान करके चला गया था जबकि कर नहीं सकता था। तो आपको बताना है अभी तक ऐसा नहीं हुआ। तो दो सौ सैंतीस किसी भी कीमत पे मतदान नहीं करेंगे। आप ये मान के चलिए दो सौ बत्तीस तैंतीस मतदान करेंगे। जीतने के लिए एक सौ सोलह लोगों की जरूरत होगी, वैसे दो सौ सैंतीस के हिसाब से एक सौ उन्नीस लोगों की होगी। अब आपको मैं BJP का आंकड़ा बता दे रहा हूँ क्या है। BJP का आंकड़ा ये है कि BJP के बानवे सदस्य हैं। हाँ सुन, BJP के बानवे सदस्य हैं, एआईडीएमके के चार सदस्य हैं, एजीपी का एक सदस्य है, मिजो नेशनल फ्रंट का एक है, एनसीपी का एक है, पीएमके का एक है, आरपीआई का एक है और टीएमसी एम का एक है, यूपीपीएल का भी एक है। तो ये सब मिला करके एक सौ तीन और दो एक सौ पाँच हो गए, एक सौ पाँच हो गए। अब क्या है, पांच जो हैं वो नॉमिनेटेड हैं, तो एक सौ पाँच और एक सौ पाँच कितने हो गए, एक सौ दस, और एक सदस्य निर्दलीय है तो हो गए एक सौ ग्यारह। इसके अलावा नौ सदस्य जो हैं वो बीजेडी के हैं, तो बीजेडी के नौ सदस्य जोड़ दीजिए तो एक सौ बीस हो गए। एक सौ बीस के बाद नौ सदस्य जो हैं तो बीजेडी के नौ और टीडीपी के आप जोड़ दीजिए तो हो गए एक सौ उनतीस, एक सौ उनतीस सदस्य हो गए। अब एक सदस्य और है जो वो है इंडिपेंडेंट में है, तो इनके जाके एक सौ तीस हो गए, उसके हिसाब से एक सौ तीस। अब आपको बताना है कि उनके खेमे में आइए, शरद पवार मतदान नहीं कर पा आएंगे जहाँ तक संभावना है। दूसरी बात, प्रफुल्ल पटेल जो है BJP के फेवर देंगे, एक उनका वो कम हुआ। अब अ, Sanjay Singh भी नहीं कर पाएंगे, उनके तीन सदस्य तो यही कम हो गए, तीन सदस्य यही कम कर। दूसरी बात आपको बताना है कि एक बहुत इम्पोर्टेंट पार्टी जो INDIA के उसकी है, उसके भी दो सदस्य निश्चित तौर पे उस दिन नहीं पहुंचेंगे, इसमें कोई इब्बट नहीं है। अब उनका जो आंकड़ा है, उनका आंकड़ा ज़्यादा नहीं आ रहा, वो हम आपको बता रहे हैं वो सौ के आसपास आएगा। अभी तक उनका ये आंकड़ा था एक सौ नौ है, कतई सूरत में नहीं होगा। मेरा अंदाज़ा है कि उनके जो सदस्य टोटल होंगे वो नाइन्टी नाइन होंगे, हंड्रेड हो सकते हैं, वन जीरो वन हो सकता, कोई ताजुब की बात नहीं, नाइन्टी सेवन, नाइन्टी सिक्स। अभी ये मैथ और चलेगी, अब आपको बताना है इसमें होने क्या जा रहा है कि राहुल गांधी की एंट्री से क्या है कि कई दल परेशान हैं। उनका था कि हम प्रधानमंत्री बन जाएंगे, हम प्रधानमंत्री बन जाएंगे, हम प्रधानमंत्री बन जाएंगे। वहीं आपको बताना है कि ऑर्डिनेंस जो की है कई राज्यों में इस तरह से उन्होंने फीड किया है kejriwal जी ने कि तुम्हारे यहाँ भी आ सकता, तुम्हारे यहाँ। इस वजह से ममता, इस वजह से मायावती ने सिर्फ दिल्ली ऑर्डिनेंस नो कॉन्फिडेंस में क्या पोजीशन होगी नहीं कहा जा सकता। नो कॉन्फिडेंस में मेरा अंदाजा है निश्चित तौर पे मायावती जी इनके INDIA के फेवर में भी नहीं मतदान कर सकती हैं और हो सकता है BJP में नहीं, वो बाइकआउट कर जाए। इसमें भी यही संभावना है कि बाइकआउट करने की। इसके अलावा आपको बताना है साउथ का एक दल और है, जैसे स्टालिन है, तो स्टालिन की मजबूरी है। स्टालिन का जो सबसे खास मंत्री था जिसको भ्रष्ट कहते थे, आज स्टालिन के गवर्नमेंट बनाने वाला वो जेल में, वो लैंड फॉर स्कैम में जेल चला गया। तो वो kejriwal और लालू, इन तीनों की मजबूरी है साथ में बीआरएस की कि ये लोग एक रहें,
यानी जो भ्रष्टाचारी हैं वो तमाम लोग एक साथ रहें, क्योंकि एक दूसरे का साथ पाकर वो आगे बढ़ सकते हैं, आप ये कहना चाहते हैं।
ये, ये भी वजह ये है। दूसरी बात आपको बताना है, जैसे कांग्रेस का उस समय अमित शाह ने बड़ी अच्छी बात कही थी, कई लाख करोड़ रुपए के घपले हुए थे, तो वो सब पैसा चल रहा था। अब समस्या ये है कि अगर ये लोग सब एक नहीं होंगे, ये एक इसलिए हो रहे हैं, अधीर रंजन ने भी कहा, गोगोई ने कहा, सब लोगों ने माना है कि चूंकि मोदी को रोकने के लिए सबको एक होना पड़ेगा। अब एक
लेकिन लेकिन अजय जी, यहाँ सवाल ये है कि ये दिल्ली अध्यादेश जो बिल है लोकसभा में पास हो चुका है, Rajysabha में अब पेश किया जाएगा। आपके मुताबिक ये जो आंकड़ा है एनडीए के पास काफी है कि एनडीए आसानी से इस बिल को Rajysabha से पास कर जाएगी? और अरविंद kejriwal की पार्टी जो बयान दे रही है, क्या आपको उसमें उनकी बौखलाहट नजर आ रही है? क्या उनका डर नजर आ रहा है कि दरअसल उसमें तो सफलता उन्हें हाथ लग नहीं पाएगी, तो फिर सियासी बयानबाजी ही की जाए?
देखिए, आपको बता दें, कांग्रेस की जब मीटिंग हुई थी तो कांग्रेस की मीटिंग में, बल्कि कल भी उनके यहाँ ये बात हुई है कि नेहरू जी ने स्वयं कहा था कि यहाँ पे पूरे अधिकार नहीं होने चाहिए। तो कई सांसदों ने बात कही कि भाई अगर ऐसा हम करेंगे तो एक प्रकार से देश के हित में नहीं होगा, इसका मैसेज बहुत गलत जाएगा। क्योंकि कभी भी शीला दीक्षित जी ने, ब्रह्म प्रकाश जी जैसे जो बहुत अच्छे चीफ मिनिस्टर थे कांग्रेस के, खुराना जी ने, उन्होंने भी इस तरह की बात नहीं की तो व्हिप जारी ना किया जाए। तो उसी बीच में ये हुआ था, नहीं व्हिप जारी इसलिए करना जरूरी है क्योंकि हमें विपक्ष एकता का हम ही रोल करना है। तो उन सांसदों ने भी मान लिया था कि हाँ ठीक है कि व्हिप जारी की जाए। परंतु आपको बताना है सिद्धांततः कई ओल्ड सांसद इस बात में वो ये कह रहे हैं कि इसमें हम लोग kejriwal को हीरो बना रहे हैं, चूंकि हमारी मजबूरी, अधीर रंजन ने इशारा भी दे दिया। अब क्या है कि इस बिल के आने से क्या है, वास्तव में कांग्रेस जो है पूरी ताकत से कांग्रेस नो कॉन्फिडेंस में लगी, वो उनका मुद्दा इसलिए 9 बजे गोगोई ने पेश किया था। अब बिल आने से क्या है, कि ये कांग्रेस भी समझ रही है अगर बिल आ गया तो और प्रदेशों में लॉस नहीं है, मगर यहाँ लॉस है, यहाँ जो kejriwal कर रहे हैं। दूसरी आपको बताना है, कई सांसद INDIA के ये भी चाहते हैं कि वास्तव में kejriwal जिस तरह से उन्होंने पैसे के उनके ऊपर घपले के आरोप भी सबूत मिल गए हैं और अपने को सेफ हो जा रहा है, ये बिल वो अपनी सेफ्टी के लिए ला, ला रहा है। अगर ये बिल आ गया, अगर बिल अगर मतलब अगर kejriwal जीत गया तो फिर वो क्या है, पूरे देश में कांग्रेस को ख़त्म कर देगा और राजस्थान में kejriwal कांग्रेस को ख़त्म करने जा रहे हैं निश्चित तौर पे। यो
तो इसलिए कांग्रेस पार्टी भी कहीं ना कहीं अंदर खेमे से इसका विरोध ही कर रही है कि जो समर्थन मांग रहे हैं उस पर kejriwal को समर्थन ना दे के कहीं ना कहीं ये जो बिल है ये Rajysabha से भी पास हो जाए और इस तरीके से अरविंद kejriwal के खिलाफ ही ये पूरा फैसला जाए।
अब आपको बताएं, kejriwal के दो पूर्व सांसद, वो उसके कांग्रेस के दो पूर्व सांसद, जिसमें एक सांसद काफ़ी बुजुर्ग हैं, एक दंगे में भी उनका नाम है, कांग्रेस के मंत्री भी रहे, उन्होंने भी कांग्रेस से अनुरोध किया था कि इसमें कुछ सोचा जाए, अगर ये बिल अगर इसमें अगर kejriwal जीत जाता है तो अपनी मनमानी करेगा, इतना ज़्यादा भ्रष्टाचार करेगा, सारी फाइलें तो ये कांग्रेस का इंटरनल मामला है पंजाब, और उनका उन लोगों ने पहले उनसे कहा है परंतु उनकी सुनी नहीं गई, मगर कांग्रेस ने इस बात को गंभीरता से भी लिया है काफ़ी लीडरों ने। इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ, निश्चित तौर पे कांग्रेस के भी एक दो सांसद वहाँ पे पहुँचने पे देरी कर देगी, क्योंकि ये सांसदों का अधिकार है। इस मामले में सांसद बहुत ट्रेंड होते हैं।
ठीक। तो इस पूरे मामले को लेकर जो अध्यादेश बिल है दिल्ली को लेकर जो Rajysabha में पेश किया जाएगा सोमवार को, उसमें अजय जी का ये कहना है कि दरअसल एनडीए के पास सांसदों की संख्या जो है वो बहुमत में है या यूं कहें बहुमत से भी ज्यादा में है। तो ऐसे में ये जो बिल है ये आसानी से लोकसभा की तरह ही Rajysabha से भी पास हो जाएगा। अरविंद kejriwal की निश्चित तौर पर हार होगी, क्योंकि अरविंद kejriwal की जो मंशा है, जो भ्रष्टाचार उन्होंने किया है, जो अधिकारियों की वो ट्रांसफर पोस्टिंग चाहते हैं, उसमें दरअसल उन्हें सफलता हाथ नहीं लग पाएगी। और यही वजह है कि इस तरह के बयान, इस तरह की बौखलाहट जो है वो लगातार आम आदमी पार्टी के नेताओं की देखने को मिल रही है। वहीं जो उन्होंने गठबंधन तैयार किया है उसमें भी कुछ सांसद ऐसे हैं जो वोटिंग के वक्त Rajysabha तक नहीं पहुंचेंगे, ये भी वो दावा कर रहे हैं। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले पर क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।